राजस्थान की सम्मानित जनता से हम सब लोग अपील करना चाहते हैं। अभी आपने देखा कि मध्य प्रदेश के चुनाव में जिस तरह से वहाँ के पोलिंग प्रतिशत ने एक रिकॉर्ड बनाने का काम किया है, माताओं बहनों ने एक रिकॉर्ड बनाया और जो नव मतदाता हैं वो भारी संख्या में निकलकर मतदान किए। लोकतंत्र की मजबूती के लिए, उसके सशक्तिकरण के लिए ये अनिवार्य है। चुनाव आयोग ने इस बार बहुत ही अच्छे तरीके से योजना बनाई, उसको प्रचारित प्रसारित किया, लोगों को प्रेरित किया, सबको सहभागी बनाकर चुनाव आयोग ने एक अच्छा वातावरण का निर्माण किया है। हम सब लोग ये अपील करना चाहते हैं कि पिछले बार से राजस्थान में भी मतदान का प्रतिशत बेहतर हो और सब लोग घर से बाहर निकलें और अपना मतदान जरूर करें।
सर, लेकिन की सरकार दोबारा कांग्रेस की राजस्थान में और इसके अलावा जिन राज्यों में चुनाव है वहाँ पे स्थापित करेगी।
160 सीट से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है और मैं समझता हूं कि 75 वर्ष के आज़ाद हिंदुस्तान की अब तक की सबसे बड़ी सरकार भारतीय जनता पार्टी की वहां बनेगी। गहलोत जी स्वाभाविक हैं, मतदान से पहले तो हार स्वीकार कर नहीं सकते, तो उनको जो कहना है वो कहें, उससे कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन जिस तरह का समर्थन वहाँ की जनता का भारतीय जनता पार्टी को मिल रहा है और विशेष तौर पर जो नव मतदाता हैं, जो युवा हैं, जिनको ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी हमारे सपनों को साकार कर सकती है और जिस तरह से भारत को, राजस्थान को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाने का जो संकल्प मोदी जी का है, उसको जो समर्थन मिल रहा है और जो ब्रज क्षेत्र है जिसके दायरे में राजस्थान का बहुत बड़ा हिस्सा आता है, उस क्षेत्र में आ, जिस तरह से आज माननीय न्यायालय ने भी आ, मथुरा के विकास के लिए और मीराबाई से जुड़े जो क्षेत्र हैं उस पर जिस तरह से उसको प्राथमिकता पर हम सब लोगों ने आने वाले समय में विकास की बात कही है, इन बातों का जो समर्थन मिल रहा है, एक रिकॉर्ड बनाने जा रही भारतीय जनता पार्टी। कांग्रेस के लोगों को जो कहना है वो कहें, आप उनके नेताओं के दौरों को देख लीजिए, आप उनके और भी जो गतिविधियां चुनाव में होती हैं उनको देख लीजिए, तो आपको अंदाजा लगेगा कि कांग्रेस पार्टी ये चुनाव पहले ही हार चुकी है। अब गहलोत जी को जो कहना है वो कहें, लेकिन जब 3 दिसंबर को परिणाम आएगा तो आप देखेंगे कि अब तक के सारे रिकॉर्ड को तोड़ते हुए भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने जा रही है।
सर।
के जयंती के अवसर पर मीट मटन की सभी दुकानें प्रदेश भर में बंद रहेंगी, जैसे और भी कई जयंती में ये दुकानें बंद रहती हैं, वैसे ही आज भी ये आदेश आया है।
नहीं, अच्छा है जिस महात्मा ने, जिस संत ने समाज को रास्ता दिखाया और विशेष तौर पर इस तरह का कि उनकी हमेशा से मांग रही है कि इस तरह की बात समाज में नहीं होनी चाहिए और उनकी जयंती पर इस तरह का फैसला योगी जी की सरकार ने लिया है तो इसका अभिनंदन करना चाहिए, सबको सहयोग करना चाहिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।